कि पिछले लेक्चर में अपने ग्राप के बारे में पढ़ा था y is equal to x square का पढ़ा था फिर x power 4 का पढ़ा था फिर x power 6 का पढ़ा था फिर x power 8 का पढ़ा था फिर उसमें अपने देखा कि कि ग्राप किसके अफोर से मेट्रिक था range क्या था domain क्या था ठीक है यह सारी बात या अपने की थी और उसमें हमने ये भी देखा था कि कौन सा graph का बड़ा होगा और का छोटा होगा ठीक है आज उसी को लेकर हम थोड़ा सा बात करेंगे graph का बड़ा होगा और का छोटा होगा चुले हेडिंग हम डालेंगे अब कंपेरिजेन बिट्वीन ग्राफ ठीक हेडिंग क्या पड़ेगी कंपेरिजेन बिट्वीन ग्राफ चुले कंपेरिजेन बिट्वीन ग्राफ हम बढ़ेंगे कंपेरिजेन बिट्वीन ग्राफ चलो स्टार्ट करते हैं इसमें देखना क्या होता है कॉडिनेट एक्सिस में हमें आरे दो ग्राफ बने होते हैं कितने ग्राफ बने होते हैं दो उन दोनों को हमें चेक करना होता है इन में से कौन सा बड़ा होगा और कौन सा छोटा होगा ठीक है तो वो हमें यहां पर चेक करना है तो मान ले रहें अपने पास ठीक है ध्यान और एक graph है तुम्हारा जो green color का है ठीक है ध्याँ से देखना ये है ऐसे तो सबसे पहले तो जो ये वाले points है ना ये वाले points ये देखो इस graph को हम बोल दे रहे हैं fx और इस graph को हम बोल दे रहे हैं gx ठीक है इसको क्या बोल दे रहे हैं gx अब देखो जो तुम्हारा gx होगा ना बेटा gx और जो तुम्हारा fx है यह यहाँ पे intersect कर रहे हैं यहाँ पे यहाँ पे और यहाँ पे इसका मतलब है कि यहाँ पे इस point पे यह जो point है इनके solution होंगे जहाँ पे दोनों क्या होंगे equal होंगे अगर हम point A की बात करें point B की बात करें और point C की बात करें ठीक है point A point B और point C की बात करेंगर तो यह जो तुम्हारे points है आए बी सी यह दोनों ग्राप की क्या है सलूशन मतलब पॉइंट ए और पॉइंट बी पर बात करेंगे तो वहां पर फंक्शन क्या होगा दोनों इक्वाल होंगे एफेक्स बराबर जी एक्स यह दो पॉइंट से अच्छा यहां इक्वाल हो गए बाकी जगे पर या तो एफेक्स बड़ा होगा और या फिर जी एक्स बड़ा होगा ठीक बाकी जगे पर या तो एफेक्स बड़ा होगा या तो जी एक्स बड़ा होगा तो उसके लिए जो ग्राप उपर होता ना बेटा वो हर दम क्या होता है बड़ा होता उस इंटर जिस इ यह point of intersection x1 पे हुआ है यह इस पे हुआ x2 पे हुआ है यह मालने किस पे हुआ x3 पे हुआ है या एक्स की value यहाँ पर क्या x2 यहाँ पर क्या x1 और यहां पर क्या x3 अगर हम x की value बोलें if x जो हमारा x है बेटा x वो कहां से कहां तक है नहीं चलो x अगर हमारा x1 से छोटा है x1 से छोटा मतलब समझ रो x1 मतलब ये है और इससे छोटा मतलब पीछे ठीक यहां पीछे आना x1 से पीछे आना है x जो हमें लेना है वो x1 से छोटा लेना यानि इस type इधर देना है तो अगर तुम देखो तो यहां तो दोनों graph इक्कों लोग है उसके बाद जैसे तुम इधर बड़ोगे तो यह वाला graph उपर है और यह वाला graph क्या है नीचे ग्रेन वाला graph उपर है और ब्लू वाला graph नीचे है इसका मतलब क्या हुआ जो graph उपर है वही क्या होगा बड़ा होगा तो यहां से हमें पता चला अगर ऐसा condition है तो कौन बड़ा होगा green मतलब gx तो इस interval में gx जो है वो बड़ा होगा किस से fx से equal वाला हमने बोल दिया कहां पर abc यहां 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 क्या है दोनों equal रहेंगे बट अगर हम इस interval में बात करें यहां से लेकर पीछे तो कौन बड़ा है इस interval में ग्रीन वाला दूसरा अगर हम x की value ले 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 x1 और x2 के बीच में यानि x1 से बड़ा लेकिन x2 से छोटा X2 मतलब इसके पीछे और इसके इधार यानि इसके बीच में इन दोनों के बीच में कुई point लेगे अच्छा इन दोनों के बीच कि बात करोंगे तो कौन सा उपर है यह वाला ग्राप ऊपर है और यह वाला ग्राप गया नीचे है तो इसका मतलब कौन बढ़ा होगा fx बढ़ा होगा यहाँ पे और कौन चोटा होगा बेटा gx चोटा होगा ठीक है चलो इसी तरीके से अब तुम बता सकते हो अगर हम x की value x2 और x3 के बीच में ले ले X2 और X3 के बीच में ले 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 तो X2 और X3 के बीच में देखो ये और ये इनके बीच में क्या है Green वाला उपर होगे अब तो कौन बढ़ा होगा Green वाला बढ़ा होगा Green वाला मतलब GX तो इस Interval में GX होगा और Greater Than किसे होगा FX से ऐसे अब तुम लास्ट वाला भी बता सकते हो अगर हम x की value क्या ले ले एक्स 3 से बड़ी जैसे तुम इधर भागते रहो कि तो हर दम क्या बढ़ा रहेगा ब्लू वाला बढ़ा रहेगा तो यहां से क्या जाएगा fx greater than gx ठीक है यह हम देखते हैं चेक करते हैं कौन सा graph x उठाओगे मानलो यहां पर हमने एक x लिया ठीक है तो अगर तुम जिसको graph जिसको तुम बड़ा बोल लो इसका मतलब उसकी value बड़ी मिलने चाहिए और उसकी value अगर तुम एक्स की रखोगे तो गहां पर मिलती है y x से मिलती है ठीक है अच्छा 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 अच् ग्राप होगा उसकी height कम होगी तो fx greater than gx हम ऐसे comparison करते हैं अगर हमें graph पता है तो graph से देख कैसे बता सकते हैं ठीक है चलो यह अपनने सीखा अभी कि कौन graph कैसे कब बड़ा होता और कैसे छोटा होता है एक example और लिखते हैं इसको हम लिखने का तरीका भी अलग-अलग होता अब हम बता देने तो चो माल ले graph यह है ठीक है और एक graph यह है यह तुम्हारा है point a और यह तुम्हारा है point b इसको माल ले रहा है fx और यह जो तुम्हारा है वो के है gx यह के है बेटा gx ठीक है अब देखो यह है तुम्हारा fx और यह है तुम्हारा gx अब हम क्या करेंगे इसमें हमें चेक करना है कि कहां पे कौन सा graph बड़ा है और कहां पे जोटा है इसको माल ले रहा है एक्स वन और इसको माल दे रहा है and X2 ठीक है कि माल दे रहा है and X1 और X2 तो हमें दो तीन पार्ट में देखना एक दोने की बीच में देखना एक इधर देखना इं ठीक है चलो अब हम पहले देखते हैं जब X की वेलू X1 से छोटी होगी X अगर X1 से छोटा हो जाए ठीक है यानि जो हम X की वेलू ले रहना है यहां पे वो X1 से छोटा यानि पीछे है और जैसे तुम पीछे तुम्हें दिख रहा होगा कौन सा बढ़ा है पार्ट यह वाला यह बढ़ा ग्राफ है तो कौन सा बढ़ा है पीटा FX नहीं FX बढ़ा है यानि FX ग्रेटर देन क्या हो जाएगा GX चलो दूसरा हम लेते हैं अगर X की वेलू X1 से बढ़ा हो जाए लेकिन X2 से छोटा हो जाए देखो इस पार्ट की बात हो रही है तो इस पार्ट में अगर ह यह बढ़ा होगा तो यहाँ पे क्या हेगा GX ग्रेंट क्या बच्चे FX ग्रेटर क्या बच्च अब देखो दूसरा ग्रेंटे हैं यह वाला यहाँ से जब if क्या बटा अगर x की वेड़ो किस से बड़ी हो जाए x2 से बड़ी हो जाए x2 मतलब इस से बड़ी हो जाए या निए इसे तुम्हें दिख रहा होगा ये point होगा ये graph होगा इसका मतलब कौन बड़ा होगा इस बार फिर से fx बड़ा होगा और gx क्या होगा छोटा होगा fx बड़ा होगा और gx छोटा होगा अच्छा इस चीज़ को न तुम ऐसे लिख सकते हो ये जो हमने अभी ये draw किया न ये ये और ये ये तो हमने पता किया कि कौन बड़ा है कौन छोटा है इसलिए हमने ऐसे बना दिया बड़ तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो, पता है कैसे, अगर तुम्हें दो ग्राफ एक साथ बने हुए, ऐसे, और तुम्हें अगर मालो बोल दिया जाए, ऐसे बोल दिया जाए, max, fx, gx, इसका मतलब पता क्या हुआ, तुम्हें दोनों ग्राफ ड्राफ करना है, fx भी ड् करना और gx भी ड्राफ करना है, अब तुम्हें ये देखना है, कि दोनों ग्राफ ड्राफ करने के बाद, जो सबसे बड़े वाले पार्ट होंगे, वो उपने उठाना है, यानि जिस इंटर्नल में जो ग्राफ बड़ा होगा, सिर्फ वो लेना है, चोटे वाले से मतलब, न ये वाला बड़ा है, तो हमें ये मार कर दिया, इन दोनों के बीच में हमने देखा की, कौन बड़ा है, ये वाला बड़ा है, इस में देखो, ये मतलब नहीं होता, की fx तुम्हें लेना है, gx लेना ब catalyst लेना है, तुम्हें ये लेना है, बस maximum होना चाहिए, जिस interval में हो, अगर तो इस इंटरल में यह maximum है यहां से यहां तक में यह maximum है यह यह बढ़ा है ठीक है तो अगर तुम इसका graph बनाना चाहते है तो पिछ में यह हटाना पड़ेगा यह वाला part हटादगो यानि तुम्हारा जो main graph होगा वो यह होगा ये graph बनेगा अगर हम ऐसे लिख देते maximum और GX ये तो दो को एक comparison का था कि यहां बढ़ा होगा यहां चोटा होगा लेकिन अगर question में ऐसे लिखा है कि max fx, gx तो तुम्हें कौन से लेना मेटा जो बड़े होगा जो दोनों ग्राफ में जो सबसे बड़े बड़े पार्ट होंगे वो तुम्हें उठाना है similarly minimum में यही करेंगे एक minimum operation हम करते फिर से यह हमारा graph fx और gx दिया गया था उसका हमने क्या बनाया है max मतलब यह चलो बागी graph comparison हमको आ गया कि कब graph बड़ा होता जो graph x-axis उस दोनों graph में जो सबसे ज़्यादा height पे होगा वो graph बड़ा होता है और दूसरा वाला क्या होगा अब देखते हैं मालों में minimum पूछ ले minimum of fx, gx जैसे maximum बताया वैसा से minimum होगा minimum मतलब जो नीचे होगा अगर आप मालने graph ऐसे करके है ठीक और एक graph ऐसे करके इसको मालने हैं fx और इसको मालने हैं gx ठीक द्यान से देखना है इसको मालने रहे हम उपर वाला है fx यार इसको दूसरे color से बना दे रहे हैं चलो black color कर दिये इसको यह है तुम्हारा fx और green वाला ग्या है gx तुमको minimum mark करना है fx ógs के graph में जहां पर 2 minimum होगा जो minimum होगा वो तिमये लेना है यह तो पता चलगा यह equal होगा फ्क है यह क्या होगे इक्वाल होगे तो यहां पर कोई कोई दिक्कत नहीं है अब जाखो अगर हमें minimum मार करना है अच्छा यार तुम्हें कि अगर यह point हम मां ले रें x1 इस point को माल संबसे अाइंगे तो कौशा होगा क्योंकि यह बढ़ा होगा इसमें बात करें यह बात चोटा होगा इसके इंदर बात करें तो यह बाला चोटा होगा तो पूरे में शाध कीछ न है उसके बाद तुम्हें देखना है जो सबसे चोटी-चोटी value होगी वो उठाना है minimum उठाना है तो सबसे चोटी-चोटी value मतलब देखो यहां तो इक पल है तो मजबूर ही है चोटी बड़ी बात ही नहीं करेंगे बड़ यहां पर अगर हम देखो तो यह वाला पार चोटा है तो इस बार हम कौन सबसे लेंगे इन दोनों में यह वाला उसके बाद फिर यह चोटा होगा उसके बाद यह चोटा होगा उसके बाद यह चोटा होगा ठीक है क्योंकि हमें graph में minimum चीजे बतानी थी तो minimum यही वाले होंगे उपर वाला भड़ जाएगा maximum पूछता तो उपर वाले होते minimum नीचे वाला भड़ जाता ठीक है अब देखो यह जो point है इस पर दियान लगना यह intersection point होते हैं और intersection point मतलब होता है जहां पे दोनों graph equal हो रहे हो जहां पे दोनों graph equal हो रहे हो यहनि fx बराबर gx हो रहा हूँ ठीक चुड़ो यह अपने comparison वाला सीखा आज अब ही देखो हम एक पिछले lecture वाले questions से थोड़ा एक बार और सीखेंगे यहां पे जो हमने बोला कि fx बराबर gx होगा जैसे हमने पिछले lecture में ऐसा एक graph बनाया था यादो सबको दो एक बनाया था हमने x2 का ठीक है और एक बनाया था हमने मान ले रहे हैं यह है तुम्हारा x की power 4 का तो दूसरा हमने बनाया था x2 का वो ऐसे था साय पता चल गया होगा ना क में अब दोनों प्रगाएं था हम यहां और गर क्या रहे हैं तो तुम बताओ पहले तो equal करके हम प्उइंट संब कर नों प्या derived कि x की पावर 4 और एक है x square तो हम क्या करेंगे x की पावर 4 is equal to x square ठीक है चलो अब हम क्या करेंगे यहां से x square x square एक निपट जाएगा कितना है एक x square is equal to 1 तो x की value कितनी आ जाएगी plus minus 1 ठीक है अब देखो यह होगा तुम्हारा 1 और यह होगा तुम्हारा minus 1 लेकिन यह वाला point कहा गया ध्यान से देखो अगर तुमने इस दोनों को solve किया कि हाँ दोनों graph हमें equal करना है तुमने निपट गया यहां से x square x square की value 1 i x कितना जाएगा plus minus 1 आजाएगा सब को दिख रहा होगा लेकिन यार यह 0 भी तो equal हो रहा था तो वो कहां चला गया ध्यान रखना कभी भी हम कभी भी हमें number of solution निकालना होता है equation को हम number of solution के लिए solve करते है तो कभी भी factor cancel नहीं करते है उसको हम अर्दम common लेते है तो यह हमारा process गलत था सही क्या है सही यह है कि अगर हम x square is equal to x square लिखा हुआ है तो इसको हम यहां से x के power 4 minus x square is equal to 0 यहां से x square हम common लेंगे तो यहां प x square minus 1 is equal to 0 है ठीक है अब देखो तुम्हें पता चल लगया होगा दो number का product 0 का बहुता है यह 0 हो जाए यह फिर यह 0 हो जाए तब यह 0 होगा तो यह 0 पर ही 0 हो जाएगा और यह 2 0 होंगे तो 1 के आएगा 1 और 1 के आएगा minus 1 जब इसको तुम 0 कराबर करोगे तो कितना हैगा plus minus 1 तो एक point क्या है 0, 1 और 1 minus 1 तो 1, 0 और minus 1 यानि यहां पर दोनों graph क्या होंगे equal होंगे इसलिए यहां पर intersection हो रहा है इसलिए यहां पर intersection हो रहा है अब देखो अगर हम बात करें graph increasing और बड़े और छोटे ही भी बात करें तो अगर हम x की वेड़ी बेटा 1 से बड़ा ले ले 1 से बड़ा ले ले तो तुम बता कौन सा graph बड़ा है एक्स की पावर फूर greater than क्या x square यानी यह बड़ा होगा अगर हम x की वेड़ी जीरो से 1 कर दें नहीं 0 से 1 नहीं minus 1 से 1 कर दें तो देखो कौन बढ़ा होगा नीचे कौन है black बाला एकसी पावर 4 ऊपर कौन है green बाला यानि कौन बढ़ा होगा x square बढ़ा होगा किस से x की power 4 से और अगर हम x की value less than minus 1 ले ले माइनस 1 से चोटा यानि इदर कौन बढ़ा होगा ब्लाइक वाला कौन सा, x की power 4, greater than x square, और यह हमने पहले भी लेक्चन नों सीखा था, कि अगर x की value 1 से बड़ी होगी, तो जिसका power बढ़ा, वो graph बढ़ा, और अगर x की value minus 1 और 1 के बीच में, तो जिसका power छोटा, वो बढ़ा, और अगर x की value minus 1 से इधार है, छोटा है, तो ज इसका power बढ़ा, वही graph बढ़ा होता है, लेकिन ध्यान लगना, even power के लिए सही होता है, इसके लिए के वल, even power होना चाहिए, x की power 4 हो, x square, x cube हो, अब देखो, पिसले लेक्चन बढ़ा है, लेकिन अगर हमें x की power 6 का बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, x की power 6 मतलब सबसे उपर होना चाहिए, यानि ऐसे हो जाएगा, और यहां पर सबसे नीचे होना चाहिए, और फिर यहां सबसे उपर होना चाहिए, तो यह बन जाएगा x to power 6 का बढ़ा है, ठीक है, यह हमने थोड़ा सा और basic, basic चीज़ें यहां पर सीखी है, ताकि हमें आगे चलके कोई दिक्कत ना है, ठीक है, आप चलो, आप थोड़ा सा और देखते हैं एक दो चीज,